भारतिय क्रिकेट टीम के तेज गेंदबाज मुहम्मद शमी का रुख भी अब आक्रामक हो गया है। पत्नी हसीन के संगीन आरोपों से घिरे शमी दस दिन बाद प्रकरण को लेकर आक्रामक दिखे। इन सारी शॉपिंग आज भी मेरे ही क्रेडिट कार्ड से करती हैं। उन्होंने बताया कि जब वह दक्षिन अफ्री का दोरे पर टीम के साथ गए थे तो हसीन ने डायमंड रिंग लाने के लिए कहा था। इसके लिए वहाँ 250 की मी दूर गए थे। उसके बाद लोटते समय दुबाई से जवेल वी लाने की जिद्ध की नलाने पर हसीन ने घर में जहमेला करने की चेतवनी दी थी। मेरे मुबाईल की वाटसाइब चैटिंग इसका सुबूत है। बताया कि हसीन लालची और शकी महिला है। परिवार और रिष्टेदारों से बात करो तो भी शक करती थी। जिसने दुशकर्म किया उसके घर दूसरे दिन ही वे कैसे चली गी। अपने भाई हसी बहमद पर लगाए गए दुशकर्म के आरोप पर सक्फाई देते हुए कहा कि हसीन ने 7 दिसंबर को दुशकर्म करने का आरोप लगाया है। जबकि 2 दिसंबर से दिल्ली में श्री लंका के साथ टेस्ट मैच था। प्रदूशन के कारण यह टेस्ट मैच बीच में ही रोग दिया गया था। 6 दिसंबर को दिल्ली के ताज होटेल में भुवनेश्वर कुमार का रिसेप्शन था जिसमें हसीन और बेटी आयरा मेरे साथ थी। 7 दिसंबर को सुबह 10 बजे उन्होंने होटेल से चेक आउट किया और शाम 4 बजे गाव पहुँचे जहां हसीन को छोड़कर भाई ह हसीब के साथ फाम हाउस चले गए इस दोरान भी हसीन उनके साथ वाट सैप पर बात करती रही शाम को भाई हसीब उन्हें घर चोड़कर मुरादबाद स्थित अपने अवास पर चले गए आठ दिसंबर को वे हसीन के साथ हसीब के घर भी गए थे उस समय भी कोई बात नही थी अगर साथ दिसंबर को हसीम ने हसीन के साथ कोई घलत हरकत की थी तो उन्होंने किसी को बताया क्यों नहीं फिर हसीन ही नहीं कोई भी महिला उस इनसान के घर क्यों जाएगी जिसने उसके साथ घलत हरकत की है शमी ने कहा कि हसीन ने सुलह के सारे रास्ते बंद कर दिये ह अब वे कानूनी लड़ाई लड़ेंगे तथा खुद वपरिवार को बेकसूर साबित करेंगे